हेलो दोस्तों, 30000 में best laptop लेना है, best deal अविता इस वक्त आपको प्रोवाइड कर रहा है। जी हाँ, Avita Liber Ryzen 5 3500U के साथ आता है, eight G B RAM, five one two G B S S D drive के साथ आपको देखने के लिए मिल जाता है। और ये laptop 30000 में best deal है। मैं आगे पीछे की और कहानी बाद में बताता रहूंगा, उससे पहले आप channel को subscribe कर लीजिए क्योंकि टेक में आपका धन बचाने के लिए Dhan2Tech channel है। तो आगे बढ़ते हैं और मैं बात कर रहा हूँ उस laptop के बारे में जो आपको नॉर्मली 36-37,000 में देखने के लिए मिलता था। हाँ, अविता प्योरा आपको 30,000 के आसपास देखने के लिए मिलता था और मैं रिकमेंड भी करता था कि 30,000 के अंदर हो तो ले लेना, but Avita Pura out of stock हो गया है। आपको अविता प्योरा का Ryzen 5 वाला वर्जन कहीं नहीं मिलेगा, लेकिन avita liber 30 to 33,000 के बीच में आपको मिल जाएगा। और अगर आपके पास ICICI credit card है, आप 1500 रुपये और बचा सकते हैं, तो अराउंड 30,000 में ये best deal है। तो अगर आपका budget रिस्ट्रिक्टेड है लेकिन आपको laptop चाहिए, बीटेक कर रहे हैं तो, IT industries में है तो, गेमिंग के लिए भी, इनफैक्ट अगर आपको एक डिसेंट गेम खेलना है तो आप इस laptop के ऊपर आराम से प्ले कर सकते हैं। यस, गेमिंग laptop महंगे आते हैं और आप उस पर बहुत अच्छी परफॉर्मेंस ले सकते हैं, लेकिन अगर आपका budget 30,000 है तो एक गेमर भी ये laptop ले सकता है। अगर आपको ग्राफिक डिजाइनिंग करनी है, अगर आपको वीडियो एडिटिंग करनी चाहिए तो ये laptop best है आपके लिए। और ये जो डील है ये बहुत लिमिटेड रहेगी क्योंकि अविता प्योरा भी आप जानते हैं कि अब आपको देखने के लिए नहीं मिल रहा होगा, avita liber आपको देखने के लिए मिल रहा है। डेफिनेटली लीजिए क्योंकि 33,000 में मैंने अभी तक avita liber को कभी नहीं देखा है बिना किसी क्रेडिट card offer वगैरह के। अगर कार्ड वगैरह का ऑफर मिल जाए तो मैं पहले ही बता चुका हूँ, great deal है ये। 2 साल की वारंटी आपके साथ आते हैं, 18 मंथ की तो laptop के साथ आती है और 6 मंथ की आप वारंटी सिर्फ रजिस्टर करके एक्सटेंड कर सकते हैं। बिल्ट भी डिसेंट है, अविता प्योरा के मुकाबले तो काफी बेहतर है। तो ये सारे एडवांटेज की वजह से मैं आपको avita liber कहूंगा लेने के लिए। लेकिन जो सबसे बड़ा एडवांटेज है वो ये कि हाँ, आपको 30,000 में ये laptop देखने के लिए मिल रहा है। तो आपको प्रॉपर जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने के लिए मिल जाएगा, वहीं से जाकर के परचेस कीजिए इस laptop को। 30,000 में अगर आप ब्रांडेड laptop भी plan कर रहे होंगे ना, लाइक HP, Lenovo, ऐसा कोई laptop, तो आपको सबसे अच्छी कॉन्फ़िगरेशन में Ryzen 3 देखने के लिए मिलेगा। दूसरा कोई laptop अगर plan करेंगे तो उसमें फोर जी बी का रैम देखने के लिए मिलता है, वन टी बी की मैकेनिकल हार्ड ड्राइव देखने के लिए मिलती है, जबकि आपको अविता में प्रॉपर एस एस डी ड्राइव मिल जाएगी फाइव वन टू जी बी की, आपको एट जी बी का रैम मिल जाएगा और Ryzen 5 आपको इस प्राइस पॉइंट पे नामुमकिन है मिलना। तो डेफिनेटली इस laptop को ज़रूर परचेस कीजिए अगर आपका budget 30,000 के आसपास है तो। थोड़ा कम भी है तो budget बढ़ाओ यार, ये laptop ले लीजिए। किनको नहीं लेना चाहिए तो उसके साथ ही मैं आपको ये भी बता दूंगा कि किस लिए नहीं लेना चाहिए, किनको नहीं लेना चाहिए। तो फर्स्ट कैटेगरी उनकी है जिनका budget अच्छा है। अगर आपका budget 40 टू 45,000 के बीच में है ना, तो आप ये laptop मत लीजिए। आप कौन सा लीजिए, आप Ryzen 5 में ही 40 टू 45,000 में ब्रांडेड laptop ले सकते हैं। Lenovo ले लीजिए, HP ले लीजिए, Dell ले लीजिए, काफी अच्छी डील है। मैं नीचे उनके भी लिंक डाल दूंगा। और एक one of the best deal जो अभी है 40,000 के आसपास, वो मेरे हिसाब से MI के laptop के साथ है, क्योंकि आपको आई फाइव टेन जनरेशन मिल जाता है, फाइव वन टू जी के साथ में, एट जीबी रैम के साथ में। थोड़ा सा महंगा है forty two forty three thousand में, बट कार्ड वगैरह ऑफर मिला करके फोर्टी थाउजेंड आ जाएगा, तो वो बेहतरीन डील है। अगर आपको एम आई भी ट्रस्ट वर्दी नहीं लगता तो भी मैं आपको लेनोवो का और डेल के कुछ एक laptop दे दूंगा जो आपको फोर्टी फाइव थाउजेंड के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये मेरा रिकमेंडेशन है कि अगर आपका budget डिसेंट है तो आप फिर ये नहीं कि मुझे थर्टी थाउजेंड में Ryzen 5 मिल रहा है तो मैं अविता लूंगा, नहीं। किस लिए नहीं लेना चाहिए? क्योंकि brand वैल्यू नहीं है, अविता brand उतना पॉपुलर नहीं है, सो आपको बाद में इसका रीसेल वैल्यू भी उतना अच्छा नहीं मिल पाएगा। दूसरा, ये laptop जो है वो ये अपग्रेड नहीं हो पाते। अविता के laptop में जो रैम है वो शोल्डर्ड है, तो आप आगे भी इनको सोचोगे कि एट जी बी या फिर सिक्सटीन जी बी रैम करना है तो ये पॉसिबल ही नहीं है। तो शोल्डर रैम है, आप अपग्रेड नहीं कर पाओगे। Battery life six to seven month जिन्होंने इनको यूज़ किया उन्होंने अपने रिव्यू में शेयर किया है, टू टू थ्री आवर्स का ही रहता है, एट टू टेन आवर्स नहीं मिलता, तो ये एक थोड़ा सा इशू है। और बिल्ड क्वालिटी भी ओके है। तो मेरा रिकमेंडेशन ये है कि अगर budget, budget ज़्यादा है, फोर्टी थाउजेंड के ऊपर आप जा सकते हैं, तो आप वैसे अच्छे ब्रांड्स की laptop लीजिए। बट अगर आपका budget रिस्ट्रिक्टेड है थर्टी थाउजेंड, तो आप ब्रांडेड नॉन ब्रांडेड वगैरह मत देखिए, ये laptop लीजिए, काफ़ी डिसेंट है आपको परफॉर्मेंस। laptop छोटा है, बहुत लाइट वेट है, वन पॉइंट टू फाइव के जी का है, बहुत हल्का laptop है और छोटा भी है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। सो वंस अगेन थर्टी थाउजेंड में ये laptop सिर्फ पैसा वसूल नहीं है, आपके पैसे से ज़्यादा की वैल्यू दे रहा है। और ये स्टॉक भी लिमिटेड ही है, अविता प्योरा नहीं मिल रहा, avita liber भी शायद आगे ना मिले, डिसकंटिन्यू कर दिया जाए, बट ये इस वक्त one of the best laptop है। अगर आपको ब्लैक नहीं मिल रहा, सिल्वर ले लीजिए, येलो ले लीजिए, पिंक ले लीजिए, जो कलर मिलता है आप ले लीजिए। आप ये मत देखिए कि कलर कौन सा है, स्टिकर चिपका देंगे यार, लेकिन परफॉर्मेंस आपको बेस्ट मिलेगी। तो ये laptop आप डेफिनेटली परचेस कर सकते हैं, मेरी तरफ से हंड्रेड परसेंट है। उसके बाद एम आई का लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, फोर्टी थाउजेंड में one of the best deal है। उसके ऊपर के भी जो laptop है वो भी आपको नीचे लिंक में मिल जाएगी। ऐसे ही कई एक ऑप्शंस आपको अगर चाहिए तो चैनल को फटाफट Subscribe कर दीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं कम्युनिटी टैब पे इमीडिएट बेसिस पे डाल देता हूँ कि laptop best है। इनफैक्ट जो बेस्ट नहीं है, जो खराब डील होती है ना, वो भी मैं बता देता हूँ कि आपको नहीं खरीदना चाहिए, आपको अवॉइड करना चाहिए। तो जैसे मैंने कहा था, आपके टेक में आपका धन बचाने के लिए Dhan2Tech चैनल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय।